हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं बना रही हूँ dates and walnut cake जिसमें ना ही मैं egg ना ही मैदा और ना ही एडिशनल शुगर यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि जो dates यानी जो खजूर होते हैं, वो natural शुगर का बहुत ही बढ़िया सोर्स होते हैं। तो आइए जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं ले रही हूँ खजूर, जो कि मैंने लगभग 150 ग्राम लिए हैं। अगर आप खजूर काउंट करके लेना चाहते हैं तो आप 20 से 25 खजूर ले सकते हैं। और इस तरह से मैंने इन सब के सीड्स अलग कर लिए हैं। और अब मैं इसमें हाफ कप गरम दूध ऐड कर रही हूँ, जिसे मैं आधे घंटे के लिए भीगने के लिए रख दूँगी, ताकि जब मैं इसे ब्लेंड करूँगी तो ये एक बहुत ही स्मूथ बैटर बन के रेडी हो जाएगा। तो ये देखिए, बहुत अच्छे से ये सॉफ्ट हो चुके हैं और अब मैं इन्हें मिक्सी जार में डालकर ब्लेंड कर लूँगी। तो जैसे कि मैंने कहा था कि मैं इस केक में मैदा यूज़ नहीं कर रही हूँ तो मैं यहाँ ले रही हूँ एक कप गेहूँ का आटा, एक छोटा चम्मच बेकिंग सोडा और आधा छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर। अब इसे अच्छे से विस्क कर लेंगे। और ये रहा खजूर का पेस्ट जो हमने ब्लेंड किया था। और इसमें मैं डाल रही हूँ आधा कप तेल। आप कोई भी रिफाइंड ऑयल या वेजिटेबल ऑयल यूज़ कर सकते हैं। और अब मैं डाल रही हूँ यहाँ पर वो आटा जिसमें मैंने बेकिंग सोडा और बेकिंग पाउडर ऐड किया था। और अब हम इसे कट एंड फोल्ड मेथड से मिक्स कर लेंगे। कट एंड फोल्ड मेथड से क्या होता है कि जो बड़े बबल्स अगर होते हैं बीच में तो वो छोटे बबल्स में ब्रेक हो जाता है और अवन में हमारा केक बहुत अच्छे से राइज करता है, पिचकता नहीं है। और यहाँ मैंने इस बैटर को रेडी करने के लिए एक कप गरम दूध भी लिया है और थोड़ा-थोड़ा करके हम इसे मिक्स करेंगे और अच्छे से केक बैटर को रेडी करेंगे। तो ये देखिए, हमें कुछ इस तरह की कंसिस्टेंसी रेडी करनी है। और अब मैं यहाँ पर बारीक कटे हुए अखरोट भी डाल रही हूँ, इन्हें भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बेकिंग ट्रे को मैंने अच्छे से यहाँ पर ग्रीस कर लिया है और बटर पेपर का भी यूज़ किया है। तो ये देखिए, अब मैं केक बैटर को ट्रे में डाल रही हूँ।
और अब इसे एक स्पून या स्पैचुला की हेल्प से बिल्कुल फ्लैट सरफेस कर लेंगे इसका। आइए अब इसे फटाफट से गार्निश भी कर लेते हैं। यहाँ मैंने थोड़े से वॉलनट और थोड़ी सी dates ली हैं जो दिखने में बहुत ही अच्छा लगता है। केक को गार्निश करने के बाद आप इसे दो से तीन बार टैप ज़रूर कर लें, जिससे केक जो है ना सेटल डाउन हो जाता है अच्छे से। और यहाँ पर मैंने ओटीजी को प्री हीट कर लिया है 10 मिनट के लिए 180 डिग्री सेल्सियस पर। और यहाँ मैंने इस केक को बेक किया है लगभग थर्टी फाइव मिनट्स के लिए 180 डिग्री सेल्सियस पर। और मैंने इस बेकिंग ट्रे को सेंटर रैक पे रखा था। और आइए चेक कर लेते हैं। ये देखिए कितना बढ़िया ये केक बनकर रेडी हुआ है। जल्दी से इसको इस तरह से फ्लिप करके, ताकि ये टूटे ना, बहुत आराम से आप इसको निकालें ठंडा होने पर।
आप इस केक को अपने बच्चों को लंच बॉक्स में पैक करके भी दे सकते हैं, क्योंकि ये इतना टेस्टी और हेल्दी ऑप्शन है उनके लिए। और मेरी बेटी तो ये केक बहुत ही इंजॉय करती है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए और अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए।